हम अकसर देखते हैं कि कई-कई बार कोशिन पेपर में आता है कि किस देश में क्या नैशनल गेम होता है आज के वीडियो में मैं यही बारे में बताऊंगी आप लोगों को साथी साथ हर एक स्पोर्ट्स में जो प्लेयर होता है उनके बारे में भी बताऊंगी तो जरूर वीडियो को एन तक देखेगा तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले मैं बात करूंगी नैशनल स्पोर्ट्स और सम कंट्रीज कई-कई देशों में जो नैशनल स्पोर्ट होता है उसके बारे में तो कॉलम वाइस मैंने लिखा है ताकि समझने में आसानी हो तो सबसे पहला है ऑस्ट्रेलिया जिसका नैशनल गेम है क्रिकेट दूसरा है ब्राजिल जिसका नैशनल गेम है फुटबॉल नेक्स्ट है कैनाडा जिसका नैशनल गेम है आइस होकी नेक्स्ट है चाइना जिसका नाशनल गेम है टेबल टेनिस इसके बाद है इंगलैंड जिसका नाशनल गेम है क्रिकेट नेक्स्ट है इंडिया जिसका नाशनल गेम है होकी नेक्स्ट है जेपैन जिसका नाशनल गेम है जूडो और जूजित्सो इसके बाद है Malaysia जिसका national game है badminton इसके बाद है Pakistan जिसका national game है hockey नेक्स्ट हम बात करेंगे रशिया के बारे में जिसका national game है chess और football आप लोग मुझे comment करके बताएगा कि chess सबसे पहले किस दिश में खेला गया था नेक्स्ट है Scotland जिसका national game है rugby football इसके बाद है Spain जिसका national game है bullfighting नेक्स्ट है USA जिसका national game है baseball तो ये था कुछ important countries के बारे में और उसके national game के बारे में अब मैं बताऊंगी ये जो important game है इन game में कितने player खेल सकते हैं मैं एक site का बताऊंगी one team का तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहला है baseball जिसके number of players है 9 नेक्स है basketball जिसके number of player है 5 कबड़ी में 7 player होता है नेक्स्ट है cricket, football and hockey इन सभी में 11 player होता है इसके बाद है खोखो जिसमे 9 player होता है इसके बाद है polo जिसमे 4 player खेलते हैं हर एक team में नेक्स्ट है badminton, table tennis और tennis इन में हर एक team में 1 player होता है और 2 player होता है इसके बाद है water polo जिसमें 7 लोग होता है volleyball में 6 लोग होता है sports related आप जो भी current affairs और video देखना चाते है मैंने description box में link दिया है आप वहाँ से देख सकते हैं उन video को ये video इतने तक ही था I hope ये video आपको informative लगे अगर video पसंद आए तो ज़रूर like कर लीजिएगा और channel में अगर नए है तो channel को ज़रूर subscribe कर लीजिएगा comment में भी बता सकते हैं कि video कैसा लगा और next किस topic के बारे में आप video देखना चाते है see you in the next video